सच्छ्रियकाल स्वागतित्वडे सार्यांदा सडीस्खास पेशकष्देविच ट्रॉंटो तो मेहा तरुंदीप सिंग केनेडा विच हर साल वाकपक देशांतो कुमांतरी विद्यार्ती चंगे पविक्ता सुपनालै केनेडा विच ओंदे हन वाकपक देशांतो आय अन्ना विद्यार्तियानू केनेडियन लॉस अते आपने हक्कां बारे स्यादा जानकारी नहीं उन दिये अन्ना विद्यार्तियानू आपने हक्कां बारे जाननू कराओन अते कनेडियन लॉस तों वाकिफ कराओन लई बीते दिनी Sheridan College प्रैम्टन विखे एक वर्क्शॉप दा आयोजन कीता गया सी Canada विच आय एनन नवे कोमांतरी विद्यार्तियानू आपने हकां आते Canadian Laws बारे जानू कराऊना काफी जरूरी हुन दाये तां जो आय विद्यार्ति किसे भी किस्म दे फ्रॉड दाशिकार ना बनन एनन विद्यार्तियानू फ्रॉड्स तो बचाऊन आते आपने हकां तो वाकिफ कराऊन लई बीते दिनी पिल पुलिस, पंजाबी Community Health Services, United Sick Organizations आते वाखवाख Immigration सने Law Firms वल्लों एक वर्क्शॉप लगाई गई एस वर्क्शॉप विच एनना विद्यार्तियानू टेनेंट्स दे हकां बारे जानकारी मुहिया करवाई गई Housing Affordability अते Canadian Laws कारण लगबग सारे ही विद्यार्ती Canada विच किरायते करां विच रहन दे हान एनना विद्यार्तियानू किरायते रहन दे हान किसे वी किस्म दी कोई परिशानी ना होवे ऐस लई Law Firms वल्लों एनना विद्यार्तियानू टेनेंट्स लोस बारे जानकारी मुहिया करवाई गई इस दे नाल ही Immigration Firms वल्लों एनना विद्यार्तियान दे इंमिग्रेशन नाल संबंधी सवाल्ना दे जवाब वी दिते गए वक्वक संस्तामा वल्लों वी एना नवे को मांत्री विद्यारतियानों अपने हकां बारे जागरुक करवाया गया या ते नाल ही ओना वल्लों एना विद्यारतियानों मददा परोसा भी देता गया परमा उन्हाने लैंडलोड टैनर बोर्ड जड़े राइट्स ने ओदे बारे स्टुडेंस नो रस्या ते अलाइंस इमिग्रेशन ने इमिग्रेशन दे नाल रेलेट्ट जो भी क्वेस्चन सीगे उसारे आंसर की ते ने स्टुडेंस ने तो एदे नाल काफी जादे जिदो अपने राइट्स पर नहीं पता हुंदा यहां कई सानु जड़े एजंट्स ने बहुत ज्यादा मिस्ट गाइड कर देने तो खासकर के इमिग्रेशन दे काम दे विच बहुत ज्यादा उल्ला है गया तो अलाइंस इमिग्रेशन ते जड़ी अपनी पेस लाओ इना ने बह अपनी फैमिली अपनी नाल नहीं हुंदी मैंटल हेल्थ दी प्रावलम अडिक्शन दी आप जदे जड़े नवे आए जड़े स्टूबिंस ने उन नशे दे विच पैजन दे परवार इते ना होन करके तो जे तुसी किसे नहीं जान दें जे कोई भी इंसान नशे दे जारी कीती हुई है उदे ते कॉंटक्ट कर सकते हो एवन के पील रीजन प्लीस दा जड़ा क्राइम स्टॉपर्स दा नंबर उदे भी कॉंटक्ट कर सकते हो तो आड़ी ड़ी आइडेंटिटी और वील नहीं कीती जाओ गी तो आड़ी जड़ी इन्फॉर्मेशन और तो आपने रहें नहीं साफस्टी रखियें जेड़ी कंट्री दे विचे अपां आया एथे तो लगए धोड़ा सुरी हो गया थैंक्यू वगया कोई ओड़ी वास्ते डोर होल्ड करके रखना पोलाइटली गल करनी ओड़ी वाले थोड़ा ज़़ा जापना इफ्जा श्ड बेने एक अड़ और ऑने पर जाहिए प्रेस्टेशन पने बार्वासते पी लिजन प्रेसेंग करने ते बार्वासते हैं, लवजी इसंग बेंस मेरा नाम है, आप रिस्टी एक अडिवलाइब कुछिए ते आप देपर्म्हें यहें, ते एक प्रेसिशन देप्टेशन मुझे परेदेगे जर्माट इन सब्सक्राइब। विट आखे नहीं इंसाटुज नहीं होने के लिए इनिशयटिव से कह से गुष्यागया अगाशे चाहिक का की नहीं हो इंशयकित गुष्य। अप्र पुरुछी नहीं है इजय कि दूसरा अस्पेक्ट करना कि उन्ना भीशेक आख करना था है। तुष्पार शाक पर यू नमा देश है, नमे रूलने, नमा लैंसकेप, नमी बोली है, जो आँञ ओते हैं, लोग को अख्या है, TEज पनता है, जLouis didn't losee आँछे वेलिया है, नमा लो आँछे, करिके पतनली है ने लुट से स्पर्माइब कर डर्योंगा्यान वेसिज आफे हैं, इस हैं और युट से लिए ने तरोहिए भी लगाषब मेरा भी, प्र झाल अजान। टामान भंप मेराव लिगां है, नेरों उन्हें हैं। to help international students within the community and within the schooling system to realize what they can do to help make their experience here as beneficial as possible while keeping themselves safe and obviously developing their experience. Our message for the international students is always to take advantage of everything that you can, make those relationships continue to grow and build your life so that you can end up doing what it is that you want to do to be successful in your goal, in your journey. It is an organization-affiliated organization in which the police gave information to international students. It has been given that the Punjabi Health Community Services has provided services and resources. Especially for immigration matters, human trafficking, domestic violence, hate crime, human rights and charter rights violations. Especially for the United States or the religious freedom has been done. It has been created by our Kakaar and Articles of Faiths. So, in this event, we have empowered us. We have provided education and developed connections. And we have noticed that if all of our community members are going to work, then we will allow each other of the problems and issues to tackle. But we have to be mindful of others as well. And we have empowered us. We have the message for the United States. Since 1999, the community empowerment has rolled up. And especially for the other people, we have legal aid for Canada. So, if there is any question, feel free to reach us out at UnitedSix.org. Specifically, international students. For example, mental health issues. Employment, which is wrongful dismissal. Discrimination under the Human Rights Code. And the Kakaara, the Dastar, the Dastar, the Human Rights Charter Rights and Freedom, under the declaration also with the United Nations. We have to keep on top of the immigration matters. Especially if there are scams or issues. There is a big issue about housing, right? Illegal tenancies, violation in terms of housing, dealing with the policing, right? And general basic rights above responsibility. All the things that we have to do is we have to put in the community, not to put in the government, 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 not to put in the government. So, the three main factors or chapters will be the humanitarian aid, the other is legal aid, and the other is disaster relief, which is the humanitarianism. So, the director is the very passionate and well-educated, and we have the full team of lawyers and counselors who are helping the community and empowering the community. So, first of all, basic rights, right? For example, the human rights as a human, because the Canadian immigration has been a big issue of discrimination based on status. Right? The human rights, the citizens, who want refugees, international students, and the other is basic etiquettes, basic knowledge, police, when we call, when we call, when we call, when we call our dealings, when we call employers, when we call our society, when we call our society, we have to be mindful of Canadian values. At the same time, आपनी वैली जिनिया है गुरू सामने सानों सखाने हैं असी पर्याब तो इछ लागा उनके परचार करना हैं तो इंपावरिंग इच अधर एक एक responsibility है जहें साथा को प्राइब मेंटल हैल्थ जो नहां रहा है तो सानों दी सुननी चाहिए दिया है आपनी जो प्राइब मेंटल है सब्सक्राइब में गुगल कर सकते हैं असी लिटरेटरेश्य भी दता बच्चे आपनी पंजाबी पह भीरपहन पर काल करता है तो नों पुछ्य यंदा किस अनूं आप आउसिंग आश्यू है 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 तो सभी देया है जो आप नाप सभीयर लिटर्षाइब कर दा दा काला किर जो राजिये ओंट रस तर्व यहुड आखना थिया इंटरनाइट स्टूड़नों की फाइंड यूर परपेस सब तो पहला तुसी आपने आपनों एधसोबित वड़ा एफ परपस की याओंदा तो आनू मापापने जड़ाया कब चाहे हो कर जे चोके चाहे किसे दी जेव अलाओ कर दी भी सी फिर भी बड़ी हैसल या तुसी ब तूल तो अरड़ेके पर्वरी एफ एफ पर एफड़ एफ एक्टर होंदा असी एजुकेशन मुल्टिपलाई कार दे आं गुरू साम जाब अविद्धय विचारी तां परॉपकारी परॉपकारी परुपकार तां होगा जैसे आप पढ़ांगे ते लोकानों पढ़ांगे तो साथा ए मैसाज या भी, find your purpose, right, empower yourself, educate yourself, right, and become a leader, and that's what we need to do, and then again, we're always here to help, just चे लोड है किसे नो मी, reach out to us, and yeah, so stay empowered. पील पुलिस वल्लों वी एस वर्क्शोप दरान एक खास प्रेजेंटेशन दिती गई, उन्ना केहा कि पील पुलिस दे नाल लाल बाकी दे रीजन्स दियां पुलिस से वावावी हमेशा उना नाल हान, एस वर्क्शोप विच वकवक विश्यांते गालबात कीती गई, एस वर विद्यार्तियां दा मनोबल वदान लई आपने तरजूर्वे भी सांजे कीते गए जिसनों सुन ऐ विद्यार्ती काफी संतुष्ट नजर आए हुन समा हो गया एक छोटे जे ब्रेक दा ब्रेक दे उस पार साढ़ी एक खास पेशकाश जारी रहेगी तुसी जुडे रहो पीटीसी पंजाबी कैनेडा देनाल ब्रेक तो बाद इक वर फेर स्वागते तोडे सारेयांदा साढ़ी इस खास पेशकाश दे विच जिथे असी कालबात कार रहेयां कनेडियन कनुना आते कोमांत्री विद्यार्तियां दे हकाबारे एस सेमिनार विच ले रहे कोमांत्री विद्यार्तियां वलों अपने विचार सांजे कीते गए याते नाल ही और ना वलों दूजे विद्यार्तियां लई कुछ सुने है वी सांजे कीते गए पूरी करके ही थे मुप करो बद तो बद जानकरी रखो कि तुसी केड़ी प्रोविंस जा रहे हैं की ओधिया रिक्वार्मेंट्स ने केड़े करेको जिसने डी अप्रूब्ड ने तुसी कुछ चीज़ा खास्ते रखो कि करनों कोई भी प्रॉलम नावे तोड़े वर्ट प्रॉलम नाव बहुत चीज़ा इसे चेंज़ रहे हैं इमिग्रान लेकर सो तनों कोई भी कोशन है घाजी तुसी कनेक्ट करो पिलना रिकुर्मेंट इजन्सियों जरे तनों पे जंदेने और प्रॉपर इंफर्मिशन लवो दन ही तुसी आओ की हज यसी कैनड़ा जान द करण देम में अचार जाए ही हैं आप यसी चेंड़ सुर्कि बहुत करने इमर्च राखने प्रॉपर इजन्स आफ़ खुर्जार इस निव जड़ कोई अच्ट करने कोई ज तुसी आफे जोड़ होग जाए नव व्यक्श भी कोई निज निए प्रॉपर धिन गूद कर्द आए प्रेट को दो होगा है तुस पर आए इंफरमेशन देट है पनी एंगर प्राइट नेज़ ग्रूप नेज़ ग्रूप ने इंटर्नेशनल स्टुनेंस कि एग ऐगे 25, 26 , तरह देख आएनला में रहा हैं करले नहीं कर फिरे से लिमेंड हैं लिए कर वे एक आपी एक दो 차 कर ऑनेसरम है अघनो तो ऊद नहीं को घुड़ा इस हे सरे सुच ए डिपनेस्ट्व इन अंड़े एक डिर्डेयर बीड वे का राप दीजंड हैं कंप्लेंट हुं दिया और गाल करन तो कतरों देने ते एस जी इन्हों सी डिसकस करन दी इवेंट रख्या सीगा साथा इवेंट सक्सेस्फुल गया अधर आज प्राइजएंड मैं कह सब्सक्राइब करने इवेंट साथा बहुत वरीया किया थे श्टूरेंट सब्सक्राइब काफी कोई सिखर नहीं मिन्हों खोद मीं सी पता जड़ा मैं अठमी नहीं तो थे आया हो यां कैदा बेच इन्ट इन्टनेशनल स्टूरेंट बट म मिन्हों आपनी सी उनना चीज़ नहीं पता जेडिका आज चीज़ा डिसकस होई हैं सिखियां थे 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 थेंक्स एवरीवन जिन्हामी एवेंट विच जेड़े साथे गेस्ट आई सब्सक्राइब करके मैं कहना चोनना भी मिन्हों पील पुलिस ना दिलों प्यार हो यां पिलो था आप पुलिस ना गाल करना तो मैं खोट एचे जगदा सी भी पुलिस आगीगा नहीं आप डार दे सी गए ते टेनेंट्स राइट्स पारे मिन्हों अज बहुत जारियां चीज़ां बदा लगियां थे इवन कि मैं इस सोची हमनी सीखियां कि ए चीज़ां हून ग and one thing that I am going to take back with me is that as an international student there are people waiting for you to ask for help if you are going to ask for help you you are going to ask for help, then only they are going to help you so just go out and see people from your community and ask for help and they are always willing to help you with the best of resources they have it was really wonderful experience for me because I came here with a lot of questions and I do think that this kind of events should be promoted more throughout Canada I think so because international students I think are facing a lot of problems and at the end the question that we have in our mind is who's gonna assist us because going to lawyers is kind of scary personally it was really kind of scary for me but today after the session when I talked to the lawyers I actually realized it's not that difficult and I can actually deal with it so overall I'm really thankful for that Instagram reel that I saw today is to come here and the main thing is that my questions are related to immigration plus the first thing that I noticed was you know the introduction of the rights that how important the rights are and how we can actually use our rights the tenants rights I never heard of it before you know before the session I have I never give it give it a thought but yeah that was a really new thing for me then comes the immigration challenges that I face you know how we deal with the professional life the work permits how do we connect them with our fields and you know how then comes this peel region bullets the way they had us they told us about you know like how important it is to contact the bullets that we we are you know it's not important to get frightened from them they are there to help us and yeah I really believe that now and I hope this is gonna be a rainy fruitful experience for me in the upcoming future those students leave me the message a leg up please reach out because I am really you know feeling good about it that I seek for help because here I feel yes yes we have the rights and we have the resources to reach out to people talking to just your friends and you know your close circle that's not gonna help you out you have to be courageous and you have to reach out you have to talk to people about it because people are ready to help resources are there we are the ones who are afraid of our insecurities and we are not getting out so please reach out ask for help seek persistence there are people that's one of the most important things that we need to do today as being youngsters because we have goals and we are here to accomplish the schools so please focus on asking seeking help use the resources they are there for us up to know how canadian laws barra janka a vidyarati kaafi khush ndazarae ona keha ki ona kanuna di paal nata karan gehi paris de naal hi baki de loka novi enna vishya te jagro karan ge a si ajdi saddi khas kalbaad jithya si galbaad kiti Canadian laws ate komantri vidyaratiya de hakkaan baare so hun takli basenna hi te sanudiyo ijajat te tussi rakhou aapna khyaal te desh dunia diyaan khabraan vaasthe jude rao ptc de naal